Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Ek Hi Insaan ka Khayal Bar Bar Kyu Aata Hai। आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि आपको एक ही इंसान का ख्याल बार बार ना क्यों आता है। कई बार आप नोटिस करोगे कि आप अपने कामों में लगे हुए फिर भी आपके माइंड में ना एक ही इंसान का ख्याल घूमते रहता है। आप उस इंसान को याद नहीं करना चाहते, उसके बारे में नहीं सोचना चाहते, पर फिर भी उसका ख्याल आपके माइंड में चलते रहता है। तो अब जानते हैं कुछ ऐसे साइन के बारे में जिसकी मदद से आप ये जान सकते हो कि आपके साथ ये सारी चीज़ें क्यों हो रही है, क्यों उस इंसान का ख्याल आपके माइंड में बार-बार आ रहा है। तो सबसे पहला साइन, जब कोई इंसान आपको बहुत ही ज़्यादा याद कर रहा होता है ना, तब आपके साथ ये सारी चीज़ें होने लग जाती हैं। आपके माइंड में बार-बार उसी इंसान का ख्याल आने लग जाता है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि कई बार जिस इंसान को हम याद करते हैं उसका सामने से अपने आप ही खुद ब खुद हमारे पास ना कॉल आ जाता है। और दूसरा साइन, कई बार ना जो इंसान आपसे बात करना चाहता है, आपको मैनिफेस्ट कर रहा होता है ना, तब भी आपके साथ ये सारी चीज़ें होती हैं। जब कोई इंसान हमें ना मैनिफेस्ट कर रहा होता है तब भी वो हमारे बारे में सोचता रहता है और जिस कारण ना हमारे दिमाग में उस इंसान का ख्याल ना घूमता रहता है। और तीसरा साइन, कई बार आपने नोटिस किया होगा कि जब हमारी किसी इंसान से लड़ाई हो जाती है ना, तब भी उस इंसान का ख्याल हमारे दिमाग में चलता रहता है, क्योंकि वो इंसान भी ना दूर बैठे हुए हमारे बारे में ही सोच रहा होता है, हमारे बारे में ही बातें कर रहा होता है और इसलिए सबकॉन्शियसली हमारे माइंड में उसका ख्याल ना आते रहता है। और चौथा साइन, जब हम किसी इंसान के पीछे पागल होते हैं, उसे पाना चाहते हैं, उससे बात करना चाहते हैं, उसे मिस करते हैं ना, तब भी हमारे माइंड में उस इंसान का ख्याल घूमते रहता है, क्योंकि ये सारी चीज़ें आप खुद ब खुद अपने माइंड में क्रिएट करते हो। आप बहुत इंटेंस एनर्जी अपने उस इंसान को भेजते रहते हो, जिस कारण ना आपका माइंड अपनी पूरी एनर्जी उस इंसान की तरफ शिफ्ट करता है और इसलिए बार-बार आपके दिमाग में उस इंसान का ख्याल ना आते रहता है। और पांचवा साइन, जब कोई इंसान आपको बहुत ज़्यादा इग्नोर कर रहा होता है ना, आपको अपने आप से दूर कर रहा होता है, तब भी आपने नोटिस किया होगा कि आपका ध्यान ना बार-बार उसी इंसान की तरफ जाता है, जिस कारण ना आपके माइंड में बार-बार एक ही इंसान का ख्याल ना घूमते रहता है। जब कोई इंसान हमें बहुत ज़्यादा अपने आप से दूर करता है ना, तो कई बार क्या होता है ना कि एनर्जेटिकली हम एक गैप को अपने भीतर महसूस करते हैं, इसलिए हमारा माइंड हमें बताता है, सबकॉन्शियसली गाइड करता है कि कुछ डिफरेंट हो रहा है और बार-बार उस इंसान का ख्याल ना हमारे माइंड में ना लाता रहता है। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.